नमस्कार दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे फेस्बुक के बारे में फेस्बुक अभी काफी टाइम से सुनने में आ रहा है कि फेस्बुक अपना खुद का एक क्रिप्टोकरंसी लांच करने वाला है जब फेस्बुक का जो क्रिप्टोकरंसी होगा उसका यूज कैस होगा उस से मोस्ट पापुलर है और जो रिमेदेंस मार्केट में और जिसकी इंडिया की मार्केट में काफी- 1- natomiast चायना के बाद चायना का जो रिमेदेंस हो काफी जाद है तो रिमेदेंस की जो मार्केट है वो इंडिया में पूरे इंटरनेशनली सबसे ज़्यादा है एट पर जेंट ठीक है अभी एक सर्वे होआ है कि लास्ट येर 2017 में जो इंटरनेशनली रेमिटेंस सबसे ज़्यादा था वो इंडिया का था तो फेस्बुक की कंपनी एक स्टेबल कोईन टाइप कुछ डिजिट का जो फोर्मूलेसन है कि जो मनी है वो क्रिप्टो करंसी के रूप में आप अपने वट्सप के माद्यम से कहीं और सेंड कर सकते हैं और पेपल के जो प्रेजिडेंट डैविड मार्कस है जो कि एक मेसेंजर एप लेकर कहा थे 2014 में वो भी क्रिप्टो करंसी का यूज कर रह तो अभी बैक डूर से काम चल रहा है फेस् बुक का क्रिप्टो करणा और पेस्बुक उसको एक्स्प्टर कर रहा है ब्लोक्चेन टेकनलोजी को जैसा कि इसमें बताया गया है और जो इसकी स्माल टीम है जो एक्स्प्लोर कर रहे है ब्लोक्चेन टेकनलोजी को उसका यूज कैसे किया जाए और जो वाटसप है एक मोबाइल मेसेजिंग जो एप है जो कि काफी पापूलर है इंटरनेशनली और इंडिया में भी और इंटरनेशनली इसके 200 मिली यूजर है और जो कंट्री सबसे ज़्यादा रेमिटेंस के मामले में डिल करते हैं उसमें 69 बिलियन जैसे दूसरे देशो से जो पैसा आता है इंडिया में दूसरे देशों में जो इंडियन से रहते हैं वो अपने घर पर जो पैसा बेशते हैं उसमें टोटल 69 बिलियन डोलर 2017 में इंडिया में बेजा गया है जो इंडिया के लोग है जो बार विदेशों में रह रहे हैं उन्हों नहीं ठीक है तो तो इस को देखते हुए Facebook जो है WhatsApp के तुरू एक cryptocurrency launch करने जा रहे है एक stable coin launch करने जा रहे है जो कि WhatsApp messenger के तुरू आप cryptocurrency का जो पैसा है अपना जो पैसा वो cryptocurrency के मादम से दूसरे country में transfer कर सकते हैं easily ठीक है तो अभी stable coin के जो date अभी वो declare हुई नहीं है जैसा कि जो token starting में लेकर करेंगे क्या करेंगी अभी 2.5 billion जिस जो user है Facebook के across the world और साल का 40 billion डॉलर इसका revenue आता है Facebook का advertisement के मादम से तो अभी Facebook आने वोले time में एक ऐसी कर्प्रो करन से develop करने जा रहे है जिसका use very easily हो WhatsApp के मादम से और जो दूसरे देशों में जो भी country जिस भी country के लोग दूसरे देशों में जो job करते हैं और अपने देश में जो पैसा बेजते है रेमिटेंस के मादम से वो सबसे ज्यादा यूज करेंगे Facebook का ठीक है Facebook के coin का जो cryptocurrency लांच होने वाली यही बिसी का नहीं जिसका चाइना के बाद इंडिया सबसे बड़ा market है मोबाइल के रूप में मोबाइल की करांथिक रूप में और एशिया में नंबर दो पे आता है और जो रेमिटेंस क्या होता है कि रेमिटेंस जो पैसा होता है send back home from those living outside their country of origin तो रेमिटेंस के माददम से अगर एक data जो वल्ड बैंक ने दिया है उसमें इंडिया नंबर वन पे है जिसने लास्ट ये 69 बिलियन डॉलर्स अपने कंट्री में जितने भी इंडियन जो बाहर रखते हैं उन्होंने पैसा यहां पर भेज जाए इंडिया में 69 बिलियर डॉलर्स चाना के बाद जो इंडिया का जो मार्केट है काफी बड़ा है इन सब को देखते विए फेस्बुक जो क्रप्टो करंसी लांच करेगी उसका बेनेफिट इंडियन सीजर को होगा ज्यादा टेक्स नहीं देना पड़ेगा यहां पर तो उस सब चीजों को ध्यान में रखते विए यह अपने क्रप्टो करंसी लेकर करके आने वाले हैं मार्केट में दोस्तों तो आसा करता हूं दोस्तों यह जानकर आपको पसंद आए होगी दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ जुड़ी रहे हैं इस वीडियो को शेर कीजिए लाइक कीजिए कोमेंट किजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों करंट इनफोर्मिसीन क्रप्टो करंसी रि